सो, सबसे पहले हम बात करेंगे एफएल इंडिया लिमिटेड के बारे में। So affle India limited company की बात करें तो आज के दिन इस कंपनी में एक बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आया है। सो, अगर हम उस न्यूज़ की बात करें तो एक बहुत ही शानदार कमाल के पॉजिटिव डेटा, तो वो कौन से डेटा है आप देख सकते हो कि दोस्तों डिजिटल एड स्पेंडिंग डेटा, यानी कि आने वाले टाइम में डिजिटल एडवर्टीजमेंट में कितना खर्चा किया जाएगा उसी से रिलेटेड हमें एक डेटा पब्लिश होते देखने को मिला। तो इस डेटा के चलते एफएल इंडिया को कितने किस प्रकार से फ़ायदा होने वाला है, कितना फ़ायदा होने वाला है, और उसी के साथ साथ किसी के पास अगर स्टॉक है नहीं तो क्या सिर्फ इस डेटा को देख के मंडे के दिन एफएल इंडिया को फ्रेश बाइंग करना चाहिए, या इस डेटा के चलते क्या मंडे के दिन एफएल इंडिया स्टॉक में तेजी आएगा। सारे पॉइंट को हम स्टेप बाय स्टेप ज़रूर कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम इस आर्टिकल को थोड़ा सा डिटेल में और थोड़ा सा आसान तरीके से समझ लें। तो आप देख सकते हो कि दोस्तों ये आ, जो डिजिटल एडवर्टीजमेंट जो रहेगा दोस्तों, तो आने वाले टाइम में जो उसमें स्पेंड रहने वाले, खर्चे रहने वाले, वो लगभग एट से लेके nine percent C A G R से आने वाले पाँच सालों तक 2028 तक आपको ये ग्रो होते देखने को मिल जाएगा। और ये जो मार्केट है वो लगभग सिक्सटी परसेंट मार्केट कैप्चर आपको ये डिजिटल एडवर्टीजमेंट वाले ही आपको कैप्चर करते देखने को मिल जाएगा। यहाँ तक आपको समझ में नहीं आएगा, बट मैं बहुत, बहुत ही आपको आसान तरीके से समझा देता हूँ। मान लो कोई भी कंपनी अगर आपको प्रोडक्ट का वो एडवर्टीजमेंट कराते हैं ताकि उस प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, तो उसके लिए तो आपको उसका प्रमोशन करने पड़ेंगे या फिर एडवर्टीजमेंट करने पड़ेंगे। तो कोई भी कंपनी अगर आपके अपने प्रोडक्ट का अगर एडवर्टीजमेंट कराते हैं तो दो प्लेटफॉर्म के जरिए वो करा, कर, करा सकता है, एक ऑफलाइन, दूसरा ऑनलाइन। तो ऑफलाइन मतलब वो न्यूज़पेपर और भी बाकी सारी चीज़ें देखने को मिल जाते हैं, और ऑनलाइन मतलब आप टीवी बोल सकते हो, आप खास करके स्मार्टफोन बोल सकते हो, यानी कि डिजिटल प्लेटफॉर्म। यानी कि अगर आप मान लो अ, अभी जो इस वीडियो को देख रहे हो मोबाइल के थ्रू, तो उस पर भी आपको पता है बीच बीच में आपको छोटे मोटे ऐड देखने को मिल जाएगा किसी कंपनी के प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो वो होते हैं दोस्तों ऑनलाइन। और बाकी जो आपको न्यूज़ पेपर में देखने को मिल जाएगा कोई किसी कंपनी के प्रोडक्ट के ऐड, वो आपको आ, किसी कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में वो आपको ऑफलाइन उनके ऐड देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली ये जो अगर कोई भी कंपनी अगर आने वाले टाइम में मान लो सौ करोड़ खर्चे करते हैं इस एडवर्टीजमेंट में ताकि उनके प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, तो उसमें से साठ करोड़ आप ऐसा बोल सकते हो सिर्फ और सिर्फ ये डिजिटल स्पेंडिंग ही आपको करते हुए देखने को मिल जाएगा। यानी कि इस डिजिटल एड से रिलेटेड जो भी कंपनी काम करता है वो आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छे खासे परफॉर्मेंस या अच्छे खासे बिजनेस भी आपको उनको मिलते हुए देखने को मिल सकता है। और बाकी हाल ही में आपने देखा होगा पिछले एक डेढ़ साल कम जो एडवर्टीजमेंट मार्केट मतलब जो कंपनी है जो एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड जो कंपनी काम करते हैं उन्होंने कुछ खास बिजनेस नहीं किया, या फिर जो कंपनी अपने बिजनेस अपने प्रोडक्ट का ऐड कराते हैं उन्होंने भी कुछ खास स्पेंडिंग नहीं किया होगा एडवर्टीजमेंट में। उसके पीछे का रीज़न है आप देख सकते हो कि बहुत ही हमें जो well consumer company spend less advertisement स्पेंडिंग। और उसके पीछे का रीज़न है कि इकोनॉमिक स्लो डाउन। और ये चीज़ें मैंने इससे पहले भी आपको कहा था कि एफएल इंडिया तीन तीन साल से स्टॉक आप देख पा रहे होंगे एक ही रेंज में आपको देखने को मिलेगा, कोई भी पॉजिटिव मोमेंटम नहीं है। उसके पीछे का मैंने रीज़न भी कहा था कि ये जो स्लो डाउन हमें देखने को मिला, जो इन्फ्लेशन के जो हमें अभी जो करंटली सिचुएशन देखने को मिल रहा था, जिनके चलते जिस प्रकार से इन्फ्लेशन हमें देखने को मिला था, उसके चलते हर एक कंपनी जो आप ऐड में अपना स्पेंडिंग कराना चाहते हैं वो उस प्रकार से वो करा नहीं पा रहे, जिनके चलते एफएल इंडिया से कंपनी को थोड़ा बहुत स्ट्रगल फेस करना पड़ रहा है। वो भी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। और बाकी ये भी चीज़ें मेंशन के आने वाले टाइम में बहुत सारे सेक्टर आपको बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखाते हुए देखने को मिल जाएगा। चाहे अगर हम ई कॉमर्स की बात करें, गेमिंग इंडस्ट्री की बात करें, education, consumer durable, electronic, retail, auto, मतलब और भी बहुत सारे जितनी भी सेक्टर है, हर एक सेक्टर बहुत ही कमाल की ग्रोथ करेगा। और अगर कमाल की ग्रोथ कंपनी को दिखाना है तो ऑब्वियसली वो चाहते हैं उनके जो प्रोडक्ट है वो उनके जो सर्विस है या प्रोडक्ट है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचने हैं, आपके प्रोडक्ट को रीच करने हैं, तो ऑब्वियसली आपको प्रमोशन तो करने पड़ेंगे वो एडवर्टाइजमेंट के थ्रू। तो उनका ये मानना है कि आने वाले नेक्स्ट जो तीन से चार साल रहने वाले तो बहुत ही एग्रेसिवली वो आपको एक्सपेंडिचर करते हुए देखने को मिल जाएगा इस डिजिटल एडवर्टीजमेंट पे। और इस एडवर्टीजमेंट में आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही चीज़ है, इन्फ्लुएंसर जो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग रहता है उसके थ्रू भी ऐड किया जा सकता है। क्रिएटिंग एड्स डिफरेंट लैंग्वेज, बहुत सारे डिफरेंट लैंग्वेज में आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएगा। बाकी आजकल तो आपको पता है यूजिंग होता है जनरेटिव एआई के थ्रू, तो बहुत ही ईजिली ये सारी चीज़ें आपको क्रिएट होते हुए देखने को मिल जाएगा। और बाकी ये भी दोस्तों प्रोजेक्ट करके चल रही है, यानी कि आने वाले जो हमने 2023 में देखा, आप यहाँ पे इस चीज़ को नोट करके रखना दोस्तों, 2023 में आपने देखा कि सिर्फ और सिर्फ एक्सपेंडिचर जो हुआ था एस्टिमेट के हिसाब से 350 मिलियन से लेके 400 मिलियन तक, इतने कम। और ये चीज़ें आने वाले टाइम में आपको ग्रो होकर 2.8 बिलियन से लेकर साढ़े तीन बिलियन तक ये रेट आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है, जो कि लगभग 2028 तक, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। और जैसे मैंने कहा कि दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस हमें इस मार्केट में कुछ ज़्यादा एक्सपोजर, ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिला, तो अभी जाके इस सेक्टर को आपको बहुत अच्छी तरह से बूस्ट मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। और बाकी यही चीज़ें मेंशन किया हुआ है, जो ओवरऑल एस्टिमेट किए जा रहे हैं वो भी आप देख सकते हो। जो एडवर्टाइजमेंट रहने वाले स्पेन के जाके इन इंडिया हिट 23 बिलियन से लेकर 24 बिलियन तक बाई एफ I twenty eight, जो कि 9 से लेकर 10 परसेंट के सी ए जी आर से ये एडवर्टीजमेंट मार्केट आपको ग्रो होते देखने को मिल जाएगा। यानी कि जैसे मैंने आपको आसान भाषा में कहा कि अभी तक इकोनॉमिक स्लो डाउन के चलते जो कंपनी बहुत ज़्यादा पहले एडवर्टीजमेंट में खर्च खर्च करते थे, सिर्फ इकोनॉमिक स्लो डाउन के चलते उन्होंने थोड़ा खर्च बहुत कम कर दिए थे 2022 और 23 में, और अब ये डेटा 2024 से लेकर 2028 तक आपको वो फिर से अपना प्रोडक्ट का प्रमोशन या फिर एडवर्टीजमेंट में खर्च करते आपको देखने को मिल जाएगा। और कंपनी अगर 100 करोड़ रुपए खर्च करता है, जैसे मैंने कहा, उसमें से 60 करोड़ रुपए सिर्फ और सिर्फ जो डिजिटल एड दिखाते हैं उनको साठ करोड़ का बिजनेस आपको मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। जिनमें अगर देखा जाए एफएल इंडिया इस मार्केट में एक बहुत कमाल के प्लेयर है। और क्यों? क्योंकि अगर आपने इसके बिजनेस को स्टडी किया होगा तो आप देख सकते हो कि 1994 में इसके लिस्टिंग हुआ था। तो affle India is globally technology company with priority consumer intelligence platform that transform ads into recommendation helping market to electrively identify बात करें तो इंगेज करते, एक्वायर करते, drive transaction their potential in existing user. तो बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कि जो भी मतलब इन इनका काम ही है कि वो रिकमेंडेशन करेगा आपको ये ऐड, मतलब वो, वो डायरेक्टली अपने यूज़र को वो टारगेट करता है। इनको अच्छी तरह से पता है किसको कौन सी ऐड दिखाना है, मतलब इनके पास सारा डेटा होता है। तो ऑब्वियसली जो अपडेट हमें देखने को मिला कि आने वाले 2028 तक, दोबारा रिपीट करो दोस्तों ताकि आपके दिमाग में बैठे कि 2028 तक यानी कि आने वाले 3-4 साल तक ये कंपनियां अपने प्रोडक्ट को प्रमोशन करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा वो एड एड्स एड मतलब एडवर्टीजमेंट मार्केट में वो आपको खर्च करते हुए देखने को मिलेगा। और उनमें भी एक तो ऑफलाइन होता है, एक ऑनलाइन। ये ऑनलाइन से रिलेटेड एफएल इंडिया काम करता है। तो इस ऑनलाइन मार्केट में सिक्सटी परसेंट बिजनेस आपको इसी मार्केट में आते हुए देखने को मिल सकता है। तो ऑब्वियसली ये जो अपडेट है, ये जो न्यूज़ है, तो एफएल इंडिया के लिए एक बहुत ही शानदार और एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। आप ऐसा बोल सकते हो कि एफएल इंडिया को भी आने वाले टाइम में बहुत अच्छे खासे बिजनेस भी आपको मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। और वैसे कंपनी की बात करें तो कंपनी ने बहुत ही कुछ सालों में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिखा है। आप देख सकते हो एक टाइम पे कंपनी के सिर्फ 160 करोड़ का सेल्स हुआ करता था, जो कि अभी आपको सोलह सत्रह सौ करोड़ के आसपास जाते हुए देखने को मिलेगा। बाकी प्रॉफिट को भी देख सकते हो एक टाइम पे सिर्फ 28 करोड़ के, आप ये डेटा ढाई सौ करोड़ को भी पर कंपनी के सिर्फ नेट प्रॉफिट हमें जाते हुए देखने को मिल रहा है। हाँ, अगर आप क्वार्टरली नंबर को देखो तो स्ट्रगल तो है, जैसे मैंने कहा 2022 और 23 मैं कैलेंडर ईयर के हिसाब से बात करूँ तो बहुत ही उन्होंने स्ट्रगल किया। सेल्स तो ग्रो हो रहा है बट प्रॉफिट उस प्रकार से ग्रो नहीं हो रहा है। तो ये डेटा 2024 से आपको बहुत ही इनके इनकम में आपको बहुत अच्छा खासा कम बैक देखने को मिल सकता है। और अगर इनकम में कम बैक आएगा बिजनेस में तो ऑटोमेटिक सेल्स ग्रो होगा, सेल्स ग्रो होगा तो प्रॉफिट, तो उसके इम्पैक्ट आपको डायरेक्टली इसके स्टॉक प्राइस में देखने को मिल जाएगा। सो आपको पता है ये जो स्टॉक है अगर इसके पाँच साल की परफॉर्मेंस को देखोगे तो हाँ आपको साढ़े पाँच सौ परसेंट के नेट रिटर्न ज़रूर देखने को मिलेगा, लेकिन ये तीन साल से स्टॉक कुछ परफॉर्मेंस ही नहीं दिया। आप देख सकते हो कि इक्कीस जुलाई, इक्कीस मार्च को, माफ़ करना दोस्तों, इक्कीस मार्च को इसने अपना हाई लेवल अचीव किया था बारह सौ के आसपास। आज स्टॉक उसी रेंज में तीन सौ तीन, तीन साल से स्टॉक ने कोई भी परफॉर्मेंस मतलब जीरो रिटर्न बना के दिया। और इसी बीच में जिन्होंने यहाँ पे बाई किया, यहाँ पे, यहाँ पे उस स्टॉक को कब का लॉस में, मतलब स्टॉक को जो रिटर्न इन्वेस्टर होते हैं जिन्होंने बाई किया अच्छे स्टॉक, उन स्टॉक को भी लॉस में निकल, मतलब लॉस में निकल के स्टॉक निकल चुके हैं कब का। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ वो आपको समझ में आ जाएगा इस शेयर होल्डिंग पैटर्न से। देख सकते हो एक टाइम पे अठारह परसेंट थे, अब धीमे धीमे हर क्वार्टरली प्रमोट मतलब जो पब्लिक है वो निकलते जा रहे हैं और अभी ये डेटा आपको चौदह परसेंट के नीचे भी देखने को मिलेगा। और मान लो ये स्टॉक और भी कुछ टाइम तक चला नहीं तो ये एक टाइम पे आपको दस परसेंट के नीचे भी देखने को मिल सकता है। और ये जो पूरा पब्लिक माल बेच रहा है, चार परसेंट स्टेक बेचा है पिछले छः सात आठ क्वार्टर में, दो साल में, क्योंकि दो साल तीन साल से स्टॉक चल ही नहीं रहा है और पूरा का पूरा माल आप देख सकते हो एफ I S और डी एस ने खरीदा। पहले कितने थे उनके पास, अभी सबने अच्छे खासे माल, उनको पता है कि इनका जो लॉन्ग टाइम विजन है, लॉन्ग टाइम में कंपनी बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखाने वाले हैं। तो कंपनी तो बहुत सॉलिड है, बहुत ही शानदार कंपनी। तो अगर आपके पास अब अगर आप अभी तक बने हो तो मैं मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले एक दो साल मतलब इसी साल से स्टॉक में मतलब कंपनी के बिजनेस में कमबैक आ जाएगा। और अगर बिजनेस में आ जाएगा कमबैक तो स्टॉक भी आपको रॉकेट बनते हुए देखने को मिलेगा। और ये मिड कैप साइज की कंपनी है, पंद्रह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है। और आपको पता है मिड कैप कंपनी की कैसे नेचर होता है, जब बिजनेस आता है तो रॉकेट की तरह भागता है। 2019 में डेढ़ सौ की स्टॉक प्राइस था, इस प्रकार के इसको बिजनेस मिला, स्टॉक सिर्फ एक ही साल में पंद्रह सौ के लेवल टॉप बना दिया। मैं एडजस्ट प्राइस के हिसाब से बात करूँ, पंद्रह सौ के बीस के आसपास, मतलब नौ नौ दस दस गुना रिटर्न बना के दिया। और फिर तीन साल से स्टॉक कंसोलिडेशन में, तो सेम बिजनेस अगर कम बैक कर लेगा तो ये हज़ार के स्टॉक आपको पता भी नहीं चलेगा, इतने रॉकेट बनेगा जब ऐसे लेवल ब्रेकआउट होते दो तीन साल पुराना लेवल, तो ये स्टॉक आपको तीन हज़ार पर भी शॉर्ट टाइम में जाते हुए देखने को मिलेगा। तो अच्छी कंपनी है, बस इतना कहना चाहूँ अभी तक बने हो तो आपके दिन से ऐसे ही आ चुका है, आप इसमें अभी तो आराम से बने रह सकते हो। हाँ, किसी को एंट्री लेना है तो स्टॉक ट्वेंटी सेवन परसेंट डाउन है, सिर्फ डिस्काउंट को देके मत जाओ। अगर आपको इसके बिजनेस अच्छे लगते हैं तो डेफिनेटली आप ऐसे गिरावट में जब स्टॉक तीन तीन साल चला नहीं है तब करंट लेवल होता है स्टॉक में एंट्री करना, ताकि भागने के बाद तो हर कोई आ जाएगा बाय करने के लिए। तो आप चाहो तो अभी इसके बारे में करंट लेवल पे ज़रूर विचार कर सकते हो। देन बात करेंगे दोस्तों kpi green energy limited, एक और शानदार कंपनी, एक धमाकेदार कंपनी। हमें थर्सडे के दिन नियर बाय पौने दो परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिला था। तेजी के पीछे का रीजन भी हमें पता, भाई कंपनी को चार सोलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, मतलब प्रोजेक्ट मिलते हुए देखने को मिला था, जो कि एक बहुत ही शानदार डेटा था। तो कंपनी को आज के दिन एक और कमाल के ऑर्डर मिला है जो कि 305 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट। तो आप देख भी सकते हो कहाँ से मिला, जो आदित्य बिरला रिन्यूएबल एनर्जी है सब्सिडी, तो उससे रिलेटेड। तो ऑब्वियसली ये जो न्यूज़ है ये भी एक बहुत ही धमाकेदार और बहुत ही शानदार न्यूज़ है। और ये जो प्रोजेक्ट है ये शेड्यूल होगा to complete in financial year F I twenty five twenty six में। तो एक कंपनी को और एक कमाल के प्रोजेक्ट मिला है जो कि ये पंद्रह घंटे पहले की ये न्यूज़ है। तो इसके प्रति आपको मंडे के दिन एक पॉजिटिव रिएक्शन ज़रूर देखने को मिल सकता है। देखो कंपनी की बात करें, मैं एक चीज़ आपको बार बार बोल चुका हूँ, ये जो कंपनी है, मतलब ये जो स्टॉक की बात करो या फिर कंपनी की बात करो, इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि भाई इसके बिजनेस बहुत ही फ्यूचर ओरिएंटेड कमाल की इसके बिजनेस है। सोलर प्लांट से रिलेटेड इसके हमें बिजनेस देखने को मिलता है। जब जब इसको कंपनी को ऑर्डर मिलता रहेगा तो स्टॉक लगातार भाग रहा है। आप इसके सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस को देखोगे तो दो सौ परसेंट की रिटर्न, साल भर में साढ़े चार सौ परसेंट और पाँच साल में साढ़े सात हज़ार परसेंट। तो इतना जो स्टॉक भागा है तो स्टॉक कोई सीमित नहीं है, कोई फुल स्टॉप नहीं लगा, स्टॉक यहाँ से भी इतना ही आपको भागते हुए देखने को मिल सकता है। लगातार अगर इसी प्रकार का ऑर्डर मिलता रहा तो स्टॉक को भागने में क्या प्रॉब्लम जाता है। तो इसीलिए बस इतना ही कहना चाहूँगा, कोई अगर एंट्री लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इस पॉइंट को नोट करके चलना।
कि ये स्टॉक इतना लगातार एक तरफ इसलिए भागता है ताकि लगातार इनको ऑर्डर मिलता है। अगर वो ऑर्डर मिलना बंद हो जाए तो स्टॉक आपको लगातार कुछ टाइम तक करेक्शन भी दिखाते देखने को मिल जाएगा। बट कंपनी के बिजनेस कमाल किया तो चांसेस है कि ऐसे इसी प्रकार के ऑर्डर कंपनी को आने वाले टाइम में भी कंटिन्यू मिलते हुए देखने को मिल सकता है। कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग है, तो क्या जाना चाहिए? देखो अगर आपको जाना है तो स्टॉक ने इतनी कमाल की प्रॉफिट दिखाया ना, एक एक साल में पाँच सौ पाँच सौ परसेंट, तो प्लीज़ थोड़ा सा होल्ड कर लो, थोड़ा पेशेंस दिखा दो, या तो क्वार्टर फोर के नंबर तक वेट कर लो, या तो थोड़ा सा करेक्शन अगर आ जाए, क्योंकि स्टॉक भी टॉप पे, बाजी भी टॉप पे, अगर थोड़ा बहुत भी करेक्शन आए तो इजीली स्टॉक में गिरावट आएगा। स्टॉक में अगर बीस परसेंट डिस्काउंट मिल जाए नॉर्मल गिरावट, तो चाहो तो आप फर्स्ट स्टोर में आप लगाने के बारे में विचार कर सकते हो। बाजार है हमेशा कभी ना कभी आपको मौका वो ज़रूर देगा, तो थोड़ा पेशेंस दिखाओगे तो अच्छे खासे डिस्काउंट स्टॉक आपको ज़रूर दे सकता है। आखिरी स्टॉक की बात करें तो कैनरा बैंक लिमिटेड, अगर हम इसके थर्सडे के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें फ्लैटिश परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन इसके एक साल की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको 92% तक तेजी देखने को मिलेगी और मैक्सिमम देखोगे तो इतने खास नहीं। तो ये जो स्टॉक में इतने कमा कम बैक कमाल किया है उसके पीछे का और एक रीजन था कि हाल ही में कंपनी ने वन इस टू फाइव का स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था। तो जिनके पास है उनके लिए अच्छी, अगर आपके पास है नहीं तो स्प्लिट के लिए तो किसी भी स्टॉक में मत जाना, खास करके ऐसे बैंकिंग स्टॉक में। अच्छे स्टॉक से रहोगे तो ऐसे कॉर्पोरेशन आपको उन अच्छे स्टॉक में भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।